जे मसी की दोस्तों, आज की सुरगे बनना का भाग हमने लिया है भजन सहीता की पुस्तक, उसका 103 अध्याय और उसका 14 वचन. वचन कहता है, क्योंकि वो हमारी स्टिष्टी को जानता है, उसे स्मन रहता है कि हम धूर ही है. धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए, तो अध्वुत है पिता परमेश्वर, तेरा प्यार अध्वुत है परमेश्वर, तेरा नाम अध्वुत है परमेश्वर, तो हमें जानता है कि हम कौन है, क्योंकि बाइबल कहती है, तू नहीं हमें अपनी मा के गर्म में र सकते हैं जिसे तू प्रसंद होता है तू सब जानता है तू जानता है और तुझे याद रहता है कि हम धूल है तुझे याद रहता है कि हम में कुछ नहीं है दोस्तों कभी-कभी हम सोचते हैं कि हम ऐसे काम करेंगे या हमने कुछ भी नहीं है, वो क्या नियाए करेगा, अगर उसका नियाए आएगा, तो हम कुछ नहीं रहेंगे, हमारा सर्व नाश हो जाएगा, लेसी लिए परमेश्वन ने अद्वुत तरीके से, प्यार के साथ, अपने प्यार को हमारे जीवन में उडेला, और ऐसी अद्वुत य योशना बनाई, इतना अनुख्रे दिया, कि जो मेरे पुत्र इश्व मसी पर विश्वास करेगा, वो सदा के लिए आनंतकाल का जीवन पाएगा, वो नाश नहीं होगा, मैं उनके अपरादों को देखूंगा नहीं, मैं इश्व मसी में उसको देखूंगा, दोस्तों काम किया, उसका मुझे फल मिलेगा, ये नियाय कहता है, लेकिन अनुख्रे क्या कहता है, अनुख्रे कहता है, कि जो मैंने नहीं किया है, मैं जिस काबिल नहीं था, वो चीज मुझे मिली है, उस काबिल मुझे परमेश्वन ने बना दिया है, यानि कि मैं पापों और शाप से मैंने कुछ भी नहीं किया और परमेश्वर ने अनुग्रे के त्वारा उन सारे पापों को मुझसे लिया और अपनी धार मिक्ता दे दी मुझे धर्मी बना दिया मुझे इस काबिल बना दिया कि मैं उसके सामने जाने के योग्यर हूँ धन्यवाद पिता तु महान है तो जैसी योशना तेरी योशना को जब लोग समझ लेंगे परमेश्वर उनका नत्म पूरी तरीके से तेरे चर्णों में नत्मस तक करेंगे वो और किसी को नहीं पूछेंगा और यही तरी इच्छा है और यही तरी योशना है धन्यवाद पिता परमेश्वर तु महीमा और तेरी उपस्तिती का आशीश बाइबल कहती है पहला कुरूंतियन 10-13 कि तू किसी ऐसी परिशा में भी हमें नहीं डालता है जो हमारे सेहने से बाहर होगी तू महीमा तू जानता है कि हम परिशाओं को नहीं सेहन कर सकते है इसलिए तू हमें अपने हाथों में अपने हाथों में लिए चलता है इसलिए तूने अपना हमारा नाम अपनी हाथों में लिखा हुआ है इसलिए तू हमारे बानुम की किंती जानता है जब हम रात को सोते हैं तू हमारे पास आता है और हमारे माते पर अपना हाथ रखते हुए सहलाता है और बताता है कि मैं हूँ बच्चे तुम मुझे याद कर, तुम मुझे मान दे मैं हूँ, मैं हूँ मैं हूँ तेरे जीवन में मैं हूँ तेरे मन में हमेशा धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरी उपसेती का आशीश हमारे जीवन में हैं योही बना रहे क्योंकि हम कुछ नहीं है परमेश्वर इसलिए हम कुछ नहीं होते हुए तू हम में सब कुछ हो जा तू हम में सब कुछ हो जा तक कि हम तेरी योग के बन सके इस सुबा परमेश्वर हम तेरे चुनों में आते हैं और धन्यवाद की प्रात्रा करते हैं क्योंकि धन्यवाद ही है जो हम तुझे कर सकते हैं हमारे पास और कुछ नहीं है इसलिए धन्यवाद एतने परमेशर तुने इस धूल के कंड को उठा के मुकट बना दिया धन्यवाद परमेश्वर हर भाई जो सुन रहा है उसको आशीश मिले, सुख मिले वो ग्यान मिले, तेरी योशना का फल मिले क्योंकि परमेश्वर हम धूल है तेरे बिना हम कुछ नहीं है तेरे बिना हम सोच भी नहीं सकते तू आने वाले हमारे विचानों को जानता है तू हमारे कर्मों को जानता है तूने स्रिष्टी रची है तूने मुझे मेरी माँ के गर्ब में रचा है और तू जानता है कि मैं कुछ नहीं हूँ लेकिन मैं आज परमिश्वर तुने हमें अपनी संतान बनाया है तुने हमें अपने गले से लगाया है तुने हमें वह दिकार दिया है जो इश्यमसी का स्वरिक्मी है धन्यवा पिता पर विश्या तु बहुत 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 आशिश देने वाला पिता है और अनुगरेकारी है हम धन्यवाद देते हैं इश्यमसी के नाम से मागते हैं